तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हो TechnicalProkash यूट्यूब चैनल और मैं हूं प्रकाश दुर्लभ, आपका दोस्त। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कैसे आप अपनी ब्लॉगर वेबसाइट के लिए कस्टम लैंग्वेज ट्रांसलेटर को लगा सकते हो। इसको लगाने से दोस्तों क्या फ़ायदा होता है। दोस्तों मानो कि आप अपना लोकल लैंग्वेज में आर्टिकल लिख रहे हो, चाहे वो बंगाली हो, चाहे वो इंग्लिश हो, हिंदी हो, कोई भी लोकल लैंग्वेज में आप आर्टिकल लिख रहे हो और आपके वेबसाइट में जो ट्रैफिक आ रहा है वो यूके कंट्री से है, वो बांग्लादेश कंट्री से है या पेरिस से है, पाकिस्तान से है, श्रीलंका से, जो भी कंट्री से वो ट्रैफिक आपकी वेबसाइट पे आ रहा है, यानी विजिटर्स आपके वेबसाइट पे आ रहा है, वो दोस्तों क्या कर सकते हैं, वो कस्टम लैंग्वेज ट्रांसलेटर को यूज़ करके वो अपना लोकल लैंग्वेज को वहाँ पे देख के पढ़ सकता है। तो दोस्तों कैसे आप करोगे पूरा चीज़ आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ और एक कोड मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक से, उसको आप यूज़ करके कस्टम लैंग्वेज ट्रांसलेटर अपनी वेबसाइट पे लगा सकते हो। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल को नहीं देख रहे हो, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर दीजिए ताकि इस तरह की लेटेस्ट वीडियो आपके पास तुरंत पहुंच जाए। तो दोस्तों फिलहाल चलते हैं मेरे डेस्कटॉप की स्क्रीन पे और दिखा देते हैं आपको कैसे आप गूगल कस्टम ट्रांसलेटर को अपने वेबसाइट पर लगा सकते हो।
तो दोस्तों ऑन स्क्रीन में आप देख रहे हो TechnicalProkash यूट्यूब चैनल और इस चैनल में ब्लॉगिंग रिलेटेड बहुत सारे वीडियो मैंने हर रोज अपलोड करता रहता हूँ। तो अगर आप नए ब्लॉगर हो तो दोस्तों इस चैनल को फॉलो कर सकते हो। इस चैनल में आप देख सकते हो ब्लॉगिंग रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम आपका होता है उसका सॉल्यूशन। आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कैसे अपने ब्लॉगर वेबसाइट के लिए कस्टम लैंग्वेज ट्रांसलेटर को यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मैं बंगाली सेल यानी ई कॉमर्स वेबसाइट बनाया हूँ और यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट का रिव्यू करता हूँ। और उसके नीचे अभी आप देख सकते हो जो रेड कलर के ऑप्शन दिखा रहा है, इसमें गूगल लिखा है और यही है ट्रांसलेटर। तो यहाँ पे लिखा हुआ है इंग्लिश लैंग्वेज में, देखो तो हेडलाइन देख सकते हो आप। तो अगर आप चाहते हो इसको कोई भी आपके लोकल लैंग्वेज में पढ़ना तो आप पढ़ सकते हो। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इस गूगल लिखा है जहाँ पे उसको, उसमें आपको क्लिक करना होगा। करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे लैंग्वेज है। यहाँ पे अगर आप चाहते हो आपका local language Bengali, English, Hindi जो भी लैंग्वेज में पढ़ना, तो मैं यहाँ पे बंगाली में सिलेक्ट करता हूँ। देखिए यहाँ पे बंगाली हो गया है, तो अभी बंगाली लैंग्वेज में आप पढ़ सकते हो। अगर आपका विजिटर्स बांग्लादेश से आए तो अगर वो हिंदी लैंग्वेज में पढ़ना चाहता है वो भी हिंदी लैंग्वेज में भी पढ़ सकता है। तो देख सकते हो ये जो मोबाइल रिव्यू का साइट है, यहाँ पे कोई भी लैंग्वेज आप ट्रांसलेटर यूज़ कर सकते हो। इसमें आपके वेबसाइट में बहुत सारे ट्रैफिक भी आएगा और ऑर्गेनिक ट्रैफिक आएगा। दोस्तों क्या होगा, कोई भी विजिटर्स अगर आएगा आपके वेबसाइट में फॉरेन कंट्री से तो वो अपना लोकल लैंग्वेज से ये आर्टिकल पढ़ सकता है। तो इसके ऊपर मैं एक पूरा आर्टिकल बनाया हूँ और वहाँ पे एक कोड भी प्रोवाइड कर दिया हूँ। अगर आप नए हो तो दोस्तों इसको स्टेप बाय स्टेप देख सकते हो। तो पहले तो वो कोड कैसे लगाते हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। वो जो कोड आप देख रहे हो ऑन स्क्रीन में, उसका कोड का जो पहला वाला जो भाग है उसको आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको चले जाना है अपने ब्लॉगर के डैशबोर्ड में। डैशबोर्ड में जाने के बाद आपको यहाँ पे थीम्स का ऑप्शन मिल जाता है, वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे आपको कस्टमाइज में आपको एडिट एचटीएमएल मिल जाएगा, वहाँ पे आपको एडिट करना है। उसमें क्लिक करते ही आपको यहाँ पे हेड सेक्शन खोजना होगा, स्लैश हेड।
तो मैं यहाँ पे स्लैश हेड को यहाँ पे कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। तो देने के बाद यहाँ पे स्लैश हेड आ गया है। अभी आपको यहाँ पे क्या करना है, पहले वाला जो कोड वहाँ से कॉपी किए थे उसको यहाँ पर ही हेड के ठीक ऊपर सेक्शन में आपको पेस्ट कर देना है। तो मैं कोड में जाता हूँ। कोड में जाने के बाद पहले वाला इसको कॉपी करता हूँ। कॉपी कर देने के बाद स्लैश हेड सेक्शन के ऊपर ठीक उसको अभी पेस्ट कर दूंगा। तो पेस्ट कर देने के बाद अभी आपका और एक काम बाकी है, दूसरा वाला जो भाग है उसको भी आपको कॉपी कर लेना है। तो दूसरा वाला भाग को अभी कॉपी कर ले लीजिए। लेने के बाद और ठीक इसके ही नीचे जहाँ पर अपने कोड को पेस्ट किए थे ठीक उसके नीचे एक स्लैश देके अभी आपको इसको मार दे सकते हो, पेस्ट कर सकते हो। तो ये तो हो गया पहला वाला काम। देखिए दोस्तों, अगर आपको समझने में कोई दिक्कत हो रही है तो दोस्तों आप मेरा आर्टिकल को पढ़ सकते हो, आर्टिकल में क्लियर है वहाँ पे। और दूसरा वाला भाग में जो भी आर्टिकल में कोड दिया उसको आप तो इसको आपको कॉपी कर लेना है आर्टिकल से। कर लेने के बाद आपको चले जाना है आपके ब्लॉगर के डैशबोर्ड पर। अभी डैशबोर्ड पर आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है हेडर, तो स्लैश हेडर सेक्शन वो मैंने आर्टिकल में लिखा हुआ हो, तो आप देख सकते हो आर्टिकल से स्लैश हेडर लिख के अभी यहाँ पे एंटर करोगे और हेडर के ठीक ऊपर देखिए यहाँ पे मैं ऑलरेडी पेस्ट करके रखा हुआ हूँ, हेडर के ठीक ऊपर आपको उसको पेस्ट करना है, ठीक है। पेस्ट करके अभी आपका जो काम बाकी है वो है यहाँ पे इसको आपको सेव कर देना है। तो यहाँ पे सेव देख रहे हो, सेव को सेव बटन में क्लिक करने के बाद आप थोड़ा रुकना है आपको, रुकने के बाद आपको रिफ्रेश करके आपके वेबसाइट को देखना है कि वहाँ पे ट्रांसलेटर दिखा दे रही है या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं अभी दिखा रहा हूँ यहाँ के ठीक एक डीप के निक्सन ऊपर में यहाँ पे दिख रहा है गूगल ट्रांसलेटर। तो दोस्तों ऐसे करके आप अपना जो वेबसाइट है उसमें गूगल कस्टम ट्रांसलेटर को यूज़ कर सकते हो और उससे भी दोस्तों आपको फ़ायदा क्या होगा, विजिटर्स अपना लोकल लैंग्वेज में पढ़ सकता है और आपके वेबसाइट में वो दोबारा भी आएगा पढ़ने के लिए।